के लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, बड़ी बात यह है कि दो भर्तियों का रिजल्ट लोक सेवा आयोग की ओर से घोषित कर दिया गया है। तो ब्रेकिंग एक तरह से हम इस खबर को कहना चाहेंगे और जानकारी बिल्कुल आपके साथ साझा करेंगे। बुलेटिन के अंत तक आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। शास्त्री भर्ती को लेकर भी बात करेंगे क्योंकि भर्ती नियमों को लेकर बवाल मच गया है। अब यहाँ पर तीन संगठन सामने आ गए हैं, तीसरे संगठन की ओर से कुछ और ही दलील दी जा रही है। आखिरकार शास्त्री भर्ती पूरी कब होगी, क्योंकि यहाँ भर्ती नियमों को लेकर जो बवाल उठा है वही थमने का नाम नहीं ले रहा है। एसएमसीज और वोकेशनल टीचर्स को लेकर भी अपडेट लेकर आए हैं। एसएमसी पॉलिसी पर फिलहाल क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आई है और बात वोकेशनल एजुकेशन प्रदान करने वाले टीचर्स की भी करेंगे, क्योंकि ये भी अपनी मांग को लेकर अब काफी ज्यादा उग्र नजर आ रहे हैं। अभी बहुत सारे ऐसे वर्ग हैं जो कि सड़कों पर उतर गए हैं, सरकार से अपनी अपनी मांग उठा रहे हैं, लेकिन इस बीच सचिवालय में इन वर्गों को लेकर कम ही हलचल हमें देखने के लिए मिल रही है। आंगनबाड़ी और आशा वर्कर्स को लेकर भी अपडेट देंगे, इनके लिए एक राहत भरी खबर निकलकर सामने आई है। और बड़ी बात यह भी है कि अध्यापक पात्रता परीक्षा यहाँ पर जरूर करवाई गई थी स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से, लेकिन अभी तक इसका रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है, जिस वजह से कई वर्गों में काफी ज्यादा रोष देखने के लिए मिल रहा है। तो ये भी अपडेट साझा हम आपके साथ करने वाले हैं, लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे क्योंकि 2243 ट्रांसफार्मर और 700 के करीब सड़कें ठप बताई जा रही थी। आज सुबह के 10 बजे तक हालात कुछ इस तरह के बने हुए थे। शिमला शहर में भी क्योंकि देखिए बीती रात बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा, जिस वजह से सुबह कोहरा भी पड़ गया और अधिकतर मार्ग शिमला में भी प्रभावित हो गए थे, स्लिपरी हो गए थे, जिस वजह से वाहन नहीं चल पा रहे थे, पैदल ही लोगों को अपना सफर तय करना पड़ा। हालाँकि 12 बजे के बाद जब वाहन चले भी तो काफी धीमी गति से चल रहे थे, क्योंकि फिसलन पूरी तरह से खत्म सड़कों पर नहीं हुई थी। लाहौल स्पीति में सभी सड़कें लगभग एक के करीब ये सड़कें हैं जो कि अभी तक प्रभावित बताई जा रही हैं, यानी कि अवरुद्ध हैं। इन सड़कों से अभी तक बर्फ नहीं हटाई गई है, जिस वजह से वहां के स्थानीय लोगों को, होटलियर्स को बड़ी समस्याएं आ रही हैं। और साथ ही साथ जो टूरिस्ट वहां पर पहुंचे हैं, खैर उन्हें तो समस्याएं आएंगी ही, क्योंकि इस सीजन में घूमने के लिए वहां गए थे, लेकिन अब होटल की चार दीवारी में कैद होकर रह गए हैं। कुल्लू में 100 से ज्यादा सड़कें अभी प्रभावित बताई जा रही है और हालात ऐसे हैं कि बर्फबारी में फिसलन के चलते बहुत सारे लोगों को चोटें भी आई। छह घायल आईजीएमसी भी पहुंचे हैं अपना इलाज करवाने के लिए, जो कि गंभीर हालत में बताए जा रहे हैं। इसीलिए बार बार ये कहा जाता है कि जब आवश्यक काम हो तो ही अपने घरों से बाहर निकले, क्योंकि कोहरे की वजह से आ, सभी सड़कें और बाकी की जो जगहें हैं वो भी स्लिपरी हो जाया करती हैं, जिसमें फिसलन होने की वजह से गंभीर चोटें भी आ सकती हैं। 2243 के करीब बिजली ट्रांसफार्मर्स अभी भी ठप हैं। कई क्षेत्रों में ब्लैकआउट हो गया है, विशेष तौर से दुर्गम क्षेत्रों की बात करें तो बिना बिजली के ही गुजारा करना पड़ रहा है। और बेसिक नीड जैसी चीजें जैसे सब्जी, दूध, ब्रेड की बात करें तो लाहौल स्पीति, किन्नौर, कुल्लू में ये चीजें पहुंचाना भी बेहद मुश्किल हो गया है प्रशासन के लिए। हालांकि कोशिश ये की जा रही है कि जल्द से जल्द सभी सड़कों को बहाल किया जाए। शिमला शहर के आसपास की जितनी भी सड़कें हैं वो दोबारा से बहाल कर दी गई हैं। यहाँ पर क्योंकि बर्फबारी कम हुई थी ऊपरी क्षेत्रों के मुकाबले, तो आज धूप भी खिली रही, इसका भी एक ये असर देखने के लिए मिला कि सड़कें साफ हो गई। और दूसरी बड़ी बात यह है कि मजदूरों को और कर्मचारियों को भी सुबह ही सड़कों पर उतार दिया गया था ताकि बर्फ के ऊपर मिट्टी गिराई जा सके।
हालात कुछ इस तरह के रहे बारिश बर्फबारी के बाद। अब अगली बात करना चाहेंगे, कब तक बारिश बर्फबारी का सिलसिला जारी रहने वाला है, क्योंकि मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक सुरेंद्र पॉल की ओर से जानकारी ये दी गई है कि अभी पांच फरवरी तक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय रहने वाला है, यानी कि बारिश बर्फबारी का सिलसिला पांच फरवरी तक जारी रहेगा। ऊपरी क्षेत्रों में भी, मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में भी और मैदानी इलाकों में मूसलाधार बारिश होने वाली है। उसके बाद छह फरवरी को एक या दो क्षेत्र ऐसे होंगे ऊपरी शिमला में जहां पर बारिश बर्फबारी को लेकर संभावना है और सात फरवरी से फिर मौसम साफ रहेगा। ये मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से प्रेडिक्शन की गई है और चेतावनी देखिए पांच फरवरी तक दी गई है। विशेष तौर से किन्नौर, लाहौल स्पीति सहित चंबा, कुल्लू, मंडी, कांगड़ा और शिमला में भारी बर्फबारी होने के आसार जताए गए हैं। जैसा कि अभी देखने के लिए भी मिला पिछले तीन दिन से, क्योंकि बारिश बर्फबारी का सिलसिला जारी था और उसके बाद हालात ये बने हैं कि कुछ एक क्षेत्रों में बिजली गुल हो गई है और लगभग सात सौ से ज्यादा सड़कें ठप हो गई थी। कुछ एक जगहें ऐसी हैं जहां अभी भी एचआरटीसी की या प्राइवेट बसेस बिल्कुल फंसी हुई हैं, वहां से उन्हें निकालना काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है। विद्युत नियामक आयोग से जुड़ी अगली जानकारी देना चाहेंगे। ये दरअसल हरियाणा से संबंधित अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं। हरियाणा के ऊर्जा मंत्री श्री रणजीत सिंह ने हरियाणा विद्युत नियामक आयोग के नवनियुक्त अध्यक्ष नंदलाल शर्मा को पद निष्ठा एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। इसके अलावा उन्होंने एचईआरसी के नवनियुक्त सदस्य मुकेश गर्ग को भी पद निष्ठा और गोपनीयता की शपथ दिलाई। हालांकि अगर नंदलाल शर्मा की देखिए हम आपको जानकारी दें, जिन्हें कि अभी अध्यक्ष के तौर पर वहां नियुक्त किया गया है, ये यहाँ भी एसजेवीएनएल का कार्यभार संभाल चुके हैं। कार्यकारी निदेशक के तौर पर तीन वर्षों तक इन्होंने यहाँ अपनी सेवाएं दी और इसके अतिरिक्त बिजली बोर्ड में भी लगभग अठारह वर्षों तक इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं और हिमाचल प्रदेश में ही कानून एवं प्रशासन में भी सोलह वर्षों का इन्हें अपना लंबा अनुभव रहा है सेवाएं देने का। बिजली बोर्ड में बतौर सचिव भी अपनी सेवाएं ये तीन वर्षों तक दे चुके हैं। बड़ी बात है। और इसके बाद देखा जा सकता है कि हरियाणा में विद्युत नियामक आयोग में भी अध्यक्ष के तौर पर अब इनकी नियुक्ति की गई है और हरियाणा के ऊर्जा मंत्री ने ही इन्हें शपथ दिलवाई है। झाड़ माजरी में एक बार फिर भीषण अग्निकांड की जानकारी सामने आई है। जिला सोलन के बद्दी स्थित झाड़ माजरी में हिलटॉप कंपनी ये बताई जा रही है, जहां भीषण अग्निकांड की जानकारी सामने आई और आसपास के लोग काफी ज्यादा घबरा गए थे। तुरंत प्रभाव से उन्होंने दमकल विभाग को सूचित किया। हालांकि अभी भी वहां पर आग बुझाने का कार्य बिल्कुल जारी है। एक तरह से आग पर काबू पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है और आशंका ये जताई जा रही है कि जो बाकी के कुछ कर्मचारी थे या कामगार थे वो कहीं कंपनी के अंदर ही ना फंसे हों। कंपनी में डिओडेंट बनाने का काम किया जाता है, लेकिन अभी आग क्यों लगी, आ, क्या इसकी वजह रही है, आ, इन कारणों को खंगालने का काम भी वहां पर पुलिस कर रही है और दमकल विभाग की टीम अभी आग बुझाने में लगी हुई है, क्योंकि भीषण अग्निकांड वहां पर हो गया था। इस तरह की अपडेट सामने आई है। हालांकि जो कुछ एक मजदूरों को लेकर यहाँ पर बात कही जा रही है या कामगारों के फंसने की जो जानकारी सामने आई है, ये भी वहीं के लोगों की ओर से अपडेट दी जा रही है कि हो सकता है कुछ एक कामगार अभी भी अंदर फंसे हों तो उन्हें बचाने में भी दमकल विभाग और पुलिस विभाग की टीम जुटी हुई है।
तीन लोगों की मौत की जानकारी भी आज सामने आई है। शिमला के कुमारसैन में ये बड़ा हादसा पेश आया, जहां गाड़ी अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे गिर गई। और क्या आप जानते हैं, जो इस कार में लोग सवार थे, किन्नौर के रहने वाले बताए जा रहे हैं, रिकांगपिओ से चंडीगढ़ की ओर जा रहे थे। बीच रास्ते कुमारसैन में इनकी गाड़ी अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे गिर गई। तीन लोगों की मौके पर मौत हो गई। दो लोगों को कुमारसैन अस्पताल ले जाया गया है उपचार करने के लिए। और यहाँ पर भी देखिए कारण वही है कि ये कंट्रोल में गाड़ी नहीं रही, उसके बाद नीचे गिर गई। मैक्सिमम हादसे जितने भी यहाँ पर पेश आते हैं, सड़कों से जुड़े, गाड़ियों से जुड़ी जितनी भी दुर्घटनाएं पेश आती हैं, उसमें मुख्य कारण ही ये बताया जाता है कि अनियंत्रित होकर गाड़ी गिर गई। इसलिए सावधान रहकर और सतर्क रहकर ही अपनी गाड़ी चलानी चाहिए। अब इसमें भी देखिए पांच के करीब लोग सवार थे और तीन की मौके पर मौत हो चुकी है। एक बड़ा हादसा कहना चाहेंगे कुमारसैन में पेश आया है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने एक बार फिर सरकार को घेरा है। एक मौका इन्हें फिर से मिल गया और मौका इसलिए मिला क्योंकि शिमला शहर में लगभग 10 जगहें ऐसी चिन्हित कर दी गई हैं जहां पर धरने प्रदर्शन पर रोक लगाई गई है। पिछले कल ही जिला दंड अधिकारी शिमला की ओर से ये आदेश जारी किए गए हैं। अब नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का ये कहना है कि जो वर्ग सड़कों पर उतर रहे हैं उनकी आवाज को दबाने का प्रयास ये सरकार कर रही है ताकि वो अपने हक के लिए आवाज ना उठा सके। इसीलिए शिमला शहर में 10 से 11 के करीब जगहें चिन्हित कर दी गई जहां पर धरना प्रदर्शन नहीं हो सकता और इसमें 11 के करीब वही जगहें हैं जहां पर अनेकों वर्ग या कर्मचारी वर्ग अपनी अपने लिए आवाज उठाया करते थे, अपने हक के लिए लड़ा करते थे। लेकिन यहां आवाज दबाने का प्रयास सरकार कर रही है, जबकि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। समस्याओं को निपटाने पर जोर देना चाहिए, ना ही ना कि कर्मचारियों को और अन्य वर्गों को दबाने पर यहां जोर सरकार का होना चाहिए। ये नेता प्रतिपक्ष जयराम ने कहा है और साथ ही साथ हिदायत ये भी दी है कि जल्द से जल्द इन समस्याओं को निपटाया जाए जो कि इन वर्गों से संबंधित है, तभी यहाँ पर सुकून सरकार को भी मिलेगा, इन वर्गों को भी मिलेगा। इस तरह से अगर धरना प्रदर्शन पर रोक लगाई जाएगी तो इससे ये वर्ग और ज्यादा उग्र होंगे। दूसरा तंज नेता प्रतिपक्ष की ओर से ये कसा गया है कि माताओं और बहनों के साथ भी अन्याय हुआ है, क्योंकि झूठ इनसे कहा गया कि हर माह पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे और ये शुरुआत अभी तक नहीं हो पाई है। किसानों को, बागवानों को भी ठगा गया, जो गारंटी किसानों बागवानों से जुड़ी दी गई थी वो भी अभी तक शुरू नहीं की गई है। और युवाओं के साथ भी अन्याय हुआ है, क्योंकि बहुत सारे युवा अभी भी बेरोजगार बैठे हैं, इस आस में बार बार सचिवालय के चक्कर काट रहे हैं कि सरकार उन्हें रोजगार देगी, लेकिन अब उनकी आवाज को दबाने का प्रयास किया जा रहा है और वो भी इस हद तक कि धरना प्रदर्शन पर पूरी तरह से रोक ही सरकार ने लगा दी है। शिमला शहर में दरअसल ये 10 के करीब जगहें चिन्हित की गई हैं। कौन कौन सी जगहें हैं आपको इस बारे में भी अपडेट दे देते हैं, क्योंकि जिला दंड अधिकारी शिमला ने वीरवार को ही यानी कि पिछले कल की अपडेट है, पंजाब राज्य सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन की धारा छह के तहत आदेश जारी किए हैं, जिसके तहत सार्वजनिक व्यवस्था सुनिश्चित रह सके इसके लिए शिमला शहर की 10 जगहों पर धरने प्रदर्शन नहीं होंगे और हथियारों के साथ भी यहां कोई भी स्थानीय लोग या फिर बाहर के लोग सफर नहीं कर सकते हैं।
तो देखिए ये दस स्थान कौन कौन से हैं, इसमें छोटा शिमला से रिज और कैनेडी हाउस तक धरना प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि सबसे ज्यादा धरना प्रदर्शन कई वर्गों की ओर से इसी एरिया में किए जाते हैं, इसलिए रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई है। रेंज वॉइस रेस्टोरेंट से रिवॉली सिनेमा की 150 मीटर दूरी तक भी कोई प्रदर्शन नहीं किया जा सकता। स्कैंडल पॉइंट से कालीबाड़ी मंदिर तक भी कोई धरना प्रदर्शन नहीं होगा। छोटा शिमला गुरुद्वारा से लिंक रोड, छोटा शिमला कसुम्पटी रोड तक भी कोई प्रदर्शन नहीं होगा। छोटा शिमला से राजभवन और राजभवन से ओक ओवर तक के रास्ते में भी कोई प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। छोटा शिमला गुरुद्वारा से सटी सीढ़ियां और पैदल रास्ता जो कसुम्पटी सड़क की ओर जाता है, यहाँ पर भी बिल्कुल मनाही है प्रदर्शन करने के लिए। कार्ट रोड से मजीठा हाउस लिंक रोड तक, एजी कार्यालय से कार्ट रोड, सीपीडब्ल्यू कार्यालय से चौड़ा मैदान, उपायुक्त कार्यालय से ऊपर पुलिस गुमटी से लोअर बाजार की ओर 50 मीटर की दूरी तक सभी स्थलों पर प्रदर्शन करने पर, नारे लगाने पर, बैंड बजाने पर या हथियार के रूप में इस्तेमाल की जाने वाली वस्तुओं को ले जाने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। तो अब शिमला सिटी का इसमें कोई भी एरिया ऐसा नहीं बच रहा है जहां पर प्रदर्शन किया जा सकता है। पूरी तरह से रोक लग गई है। ना तो कर्मचारी वर्ग अभी इस दौरान धरना प्रदर्शन कर पाएंगे और ना ही जो अनेकों वर्ग यहां सामने आ रहे हैं उनकी ओर से कोई प्रदर्शन किया जा सकता है। हालांकि अभी की अगर करंटली बात करें तो एसएमसी की ओर से प्रदर्शन किया जा रहा है। उपायुक्त कार्यालय के बाहर ये बैठ गए हैं डेरा डालकर और, और इनका कहना है जब तक रेगुलर पॉलिसी इनके लिए नहीं बनेगी तब तक ये वहां से नहीं हिलने वाले हैं। शास्त्री अभ्यर्थियों की ओर से भी कुछ ऐसी ही चेतावनी दी गई है। बेरोजगार युवा भी कई मर्तबा इन्हीं क्षेत्रों में प्रदर्शन कर चुके हैं। पिछले कई दिनों से इस तरह के हालात बने हुए हैं और अब यहाँ इस बीच ये बड़ा फैसला ले लिया गया है। जिला दंडाधिकारी शिमला की ओर से देखिए किस तरह के आदेश जारी हुए हैं कि कोई भी धरना प्रदर्शन नहीं होगा और यदि इसका उल्लंघन किया जाता है तो स्ट्रिक्टली एक्शन उन वर्गों पर लिया जाएगा जो इसके बावजूद भी इन एरियाज में प्रदर्शन करते हुए या नारे लगाते हुए नजर आते हैं। लेकिन विपक्ष ने एक बार फिर यही तुल पकड़ लिया है और विपक्ष की ओर से यह कहा जा रहा है कि आखिरकार ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी जो इतने सारे एरियाज को चिन्हित करके धरना प्रदर्शन पर ही रोक लगानी पड़ रही है। इससे पहले दृष्टिहीन संघ की ओर से भी प्रदर्शन किया गया था और अभी तक वो वीडियोस काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। लेकिन दूसरी मंशा यहाँ सरकार की ये भी नजर आ रही है कि अभी देखिए वैसे ही बर्फबारी का सीजन है, काफी पर्यटक भी बाहरी राज्यों से शिमला पहुंच रहे हैं, तो उन्हें किसी तरह की कोई असुविधा ना हो सके और शांतिप्रिय माहौल बना रहे, इस वजह से भी हो सकता है कि ये डिसीजन लिया गया हो। ये समझा जा रहा है चर्चाओं में, हालांकि कई तरह की बातें हैं, लेकिन एक कारण ये भी रह सकता है। लेकिन विपक्ष का तो ये मानना है कि केवल इन वर्गों की आवाज दबाने की कोशिश यहां पर सरकार की ओर से हो रही है। अगली जानकारी की ओर चलना चाहेंगे। स्कूल शिक्षा बोर्ड से जुड़ी अपडेट हम लेकर ये आए हैं, क्योंकि स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की ओर से नवंबर और दिसंबर माह में अध्यापक पात्रता परीक्षा करवाई गई थी। इसमें TGT arts, TGT non medical, TGT medical, भाषा अध्यापक और शास्त्री आदि विषयों की अध्यापक पात्रता परीक्षा टेट का आयोजन किया गया था। एक जनवरी 2024 को इसमें उत्तर कुंजी भी सौंप दी गई थी धर्मशाला बोर्ड की ओर से। लेकिन अभी देखिए फरवरी माह शुरू हो गया है और शिकायत इन अभ्यर्थियों की ओर से ये की जा रही है कि आखिरकार रिजल्ट घोषित क्यों नहीं हुआ।
दो बड़े कारण इन्होंने दिए हैं जिस वजह से इन्हें समस्या आ रही है। पहला तो ये कि ये अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं और दूसरा डर अब इन्हें ये भी साथ ही साथ सता रहा है कि कहीं ऐसा ना हो इस रिजल्ट के इंतजार के चक्कर में अपने विषय की प्रतियोगी परीक्षा में ये शामिल ही ना हो, यानी कि एक तरह से उससे वंचित रह जाएं। तो इसलिए रिजल्ट जल्दी घोषित होना चाहिए। यहाँ लगभग एक से दो महीने हो गए हैं क्योंकि नवंबर और दिसंबर माह में ये टेट की परीक्षा यहाँ पर ली गई थी। तो आखिरकार रिजल्ट कब तक घोषित होगा, ये सवाल इनकी ओर से उठाया जा रहा है। और अध्यापक पात्रता परीक्षा का रिजल्ट जल्दी घोषित किया जाए, ये डिमांड भी इन्होंने रखी है, आग्रह भी एक तरह से इन्होंने शिक्षा बोर्ड से किया है। देखिए, आंगनबाड़ी और आशा वर्कर से जुड़ी भी एक अच्छी खबर निकलकर सामने आई है। हालांकि पिछले कल भी ये जानकारी हमने आपके साथ साझा की थी कि केंद्र सरकार की ओर से अंतरिम बजट क्योंकि पिछले कल देखिए पेश किया गया था और इसमें ये बात भी तय की गई थी कि जो पूरे देश भर में आशा वर्कर्स या आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं उन्हें भी आयुष्मान भारत योजना के दायरे में लाया जाएगा। लेकिन हिमाचल प्रदेश में कितनी आंगनबाड़ी और आशा वर्कर्स हैं जिन्हें इसका लाभ मिलने वाला है, तो आंकड़ा निकलकर सामने आया है चवालीस हजार। चवालीस हजार के करीब आंगनबाड़ी और आशा वर्कर्स हैं जिन्हें आयुष्मान भारत योजना के दायरे में लाया जाएगा। इसमें छत्तीस हजार के करीब आंगनबाड़ी वर्कर्स और सहायिकाएं हैं और आठ हजार आशा वर्कर्स बताई जा रही हैं जिन्हें पांच लाख रुपए तक के स्वास्थ्य बीमा कवर को मिलने में अब ये योजना यहां पर शुरू की जाएगी, यानी कि एक तरह से पांच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर इन्हें मिलने वाला है। हालांकि अगर हम देखिए आयुष्मान योजना की जानकारी दे बारीकी से, तो इस योजना के तहत आने वाले परिवारों को हर साल पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा दी जाती है। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना दुनिया की सबसे बड़ी सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित स्वास्थ्य बीमा योजना है। अब पांच लाख तक का इसमें लाभ उन परिवारों को मिलता है जो कि अफोर्ड नहीं कर पाते हैं ट्रीटमेंट। और अब इसमें मौका देखिए आशा वर्कर्स और आंगनबाड़ी वर्कर्स को भी मिलेगा। इस योजना के दायरे में इन्हें भी लाया जा रहा है। एक तरह से स्वास्थ्य बीमा कवर इन्हें पांच लाख रुपए का मिलने वाला है, जिससे इन्हें अपॉर्चुनिटी भी मिल पाएगी और लाजमी सी बात है इनका मानदेय भी बढ़ेगा। एसएमसीज पर अगर जानकारी दे तो आज सातवां दिन है, इनका क्रमिक अनशन जारी है। बारिश बर्फबारी के बीच ये बैठे हैं उपायुक्त कार्यालय के बाहर। पिछले सात दिन से एक ही बात लेकर एक ही बात को लेकर ये यहाँ डटे हुए हैं कि जब तक रेगुलर पॉलिसी इनके लिए नहीं बनाई जाएगी ये वहां से नहीं हिलने वाले हैं। रेगुलर पॉलिसी की मांग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि 10 से 12 वर्ष हो गए हैं दुर्गम क्षेत्रों में इन्हें अपनी सेवाएं देते हुए। और ये भी इनकी ओर से दावा किया जा रहा है कि अपना विषय तो हम पढ़ाते ही हैं, लेकिन अपने विषय के साथ साथ दूसरे विषय भी पढ़ाते हैं। दूसरे शिक्षक कई बार नहीं आते हैं या उनके तबादले हो जाते हैं, काफी समय तक दूसरे शिक्षकों के पद जब खाली चले रहते हैं तो फिर यही उन विषयों को पढ़ाने का काम करते हैं। ऐसे में इनके लिए रेगुलर पॉलिसी बननी चाहिए क्योंकि इनकी संख्या भी बहुत कम है, दो हजार पांच सौ पचपन के करीब। लेकिन अभी कोई भी हलचल सरकार में नजर नहीं आ रही है, ना ही सरकार का कोई नुमाइंदा इनसे मिलने के लिए उपायुक्त कार्यालय के बाहर गया, ना ही वार्ता के लिए इन्हें बुलाया गया है। तो इस बीच चेतावनी इन्होंने ये दे दी है कि आठ फरवरी से ये कक्षाओं का पूरी तरह से बहिष्कार करेंगे। दुर्गम क्षेत्रों में जो छात्रों को पढ़ाने का काम कर रहे हैं, ये बिल्कुल नहीं पढ़ाएँगे, पूरी तरह से सड़कों पर आ जाएँगे और जब तक रेगुलर पॉलिसी नहीं बनेगी, तब तक ये अपनी इस हड़ताल को भी वापस नहीं लेने वाले हैं। अब इन्होंने तो अपनी बात आज क्लियर कर दी है। दूसरी ओर वोकेशनल शिक्षक भी सामने आ गए हैं और ये भी नियमित पॉलिसी की मांग कर रहे हैं। इनकी संख्या 2311 के करीब है। इनका कहना है कि पंजाब में जब कंप्यूटर शिक्षक और अन्य कैटेगरीज के लिए रेगुलर पॉलिसी बनाई जा सकती है तो हिमाचल सरकार को इससे दिक्कत क्यों है? हिमाचल सरकार को भी इनके लिए कदम उठाना चाहिए। अभी दरअसल समग्र शिक्षा की पीएबी की बैठक हुई है इकतीस जनवरी को और उसके बाद इनकी उम्मीदें बढ़ गई हैं। इन्हें लग रहा है कि जब कोर्सेज बढ़ाए जाएँगे, इनका कार्य और ज्यादा बढ़ेगा तो ऐसे में इनका वेतन भी बढ़ाया जाए और हो सके तो रेगुलर पॉलिसी इनके लिए भी होनी चाहिए ताकि विभाग के दायरे में ये डायरेक्ट आ सके। अभी देखिए, ये बहुत सारे वर्ग हैं जो रेगुलर पॉलिसी की मांग उठा रहे हैं, लेकिन कोई भी आश्वासन पूर्ण रूप से सरकार की ओर से ऐसा नहीं दिया गया है। हालाँकि एसएमसी के लिए कैबिनेट सब कमेटी का गठन जरूर हुआ था, लेकिन उसकी कोई भी बैठक अभी तक नहीं हो पाई है और जब तक एक भी मीटिंग नहीं होगी तब तक पॉलिसी का प्रारूप कैसे तैयार होगा। दूसरी ओर वोकेशनल शिक्षकों ने भी कुछ ऐसी ही धमकी, एक तरह से चेतावनी सरकार को दे दी है कि अगर जल्दी रेगुलर पॉलिसी नहीं बनाएंगे तो ये भी सड़कों पर आएंगे। और यहाँ तीसरी ओर देखिए, जो तीसरा एंगल सामने आया है, शिमला शहर में पूरी तरह से धरना और प्रदर्शन पर रोक लगा दी गई है। जिला दंड अधिकारी शिमला की ओर से इस पर पहले ही आदेश जारी हो चुके हैं। तो अब अगर धरना प्रदर्शन करना भी होगा तो कहां करेंगे, क्योंकि शिमला सिटी में जितने भी एरियाज हैं वो एक तरह से रेस्ट्रिक्ट कर दिए गए हैं। वहां ना नारेबाजी की जा सकती है और ना ही कोई प्रदर्शन किया जा सकता है। किसी भी तरह का विरोध किसी भी वर्ग की ओर से नहीं दर्शाया जा सकता है। शास्त्री भर्ती नियमों पर भी बवाल मच गया है। ये राजकीय संस्कृत शिक्षक परिषद की ओर से आग्रह किया गया है। इनका ये मानना है कि जो विपरीत नियमों के तहत अब ये शास्त्री भर्ती करवाई जा रही है, ये उचित नहीं है। एनसीटीई की अधिसूचना में देखिए साफ तौर से ये कहा गया है कि स्नातक उपाधि ही अनिवार्य है और इन शिक्षकों का ये कहना है, जो कि संस्कृत शिक्षक परिषद संघ है, क्योंकि इसमें तीन गुट सामने आ गए हैं, तीनों संगठन अपनी अपनी ओर से कुछ अलग ही बात कह रहे हैं, जिस वजह से मामला और ज्यादा पेचीदा बनता जा रहा है। अब यहाँ जो संस्कृत शिक्षक परिषद है, इनका ये कहना है कि जो एनसीटीई की अधिसूचना है जिसमें स्नातक उपाधि ही अनिवार्य की गई है, इसमें छूट भी दी जा सकती है। एनसीटीई इसीलिए बनी है ताकि गुणवत्ता बढ़ाई जा सके पढ़ाई में और भर्तियों में, लेकिन ऐसे में अगर छूट भी ली जा सके तो वो भी उचित रहेगा, क्योंकि पूर्व में भी ऐसा ही देखने में आया है कि एनसीटीई के साथ टाई अप कर लिया गया था यहाँ शिक्षा सचिव के कार्यालय की ओर से। उस वक्त भी पत्राचार्य व्यवहार बिल्कुल जारी देखने में आया था। तो एक बार फिर से वैसा ही स्टेप यहाँ पर शिक्षा सचिव को लेना चाहिए, यानी कि जो एनसीटीई की गाइडलाइंस है उसमें थोड़ा सा बदलाव करना चाहिए। इन नियमों के तहत ये भर्ती अगर होगी तो इनके साथ फिर अन्याय हो जाएगा, ये बात इन्होंने कह दी है। दूसरी बड़ी बात यह है कि ये टीजीटी पदनाम लेने पर अभी भी अड़े हुए हैं। इनका कहना है कि टीजीटी पदनाम हमने जरूर मांगा था, लेकिन ये नहीं कहा था कि भर्ती नियमों के साथ छेड़छाड़ की जाए। टीजीटी नियम जबरन इन पर थोपे जा रहे हैं, ये उचित नहीं है। पुराने भर्ती नियम जैसे थे उसी के अनुसार ये भर्तियां होनी चाहिए, इसमें कोई बदलाव नहीं किया जाए और जल्द से जल्द शास्त्री बैच वाइज आधार पर भी भर्ती होनी चाहिए और शास्त्री में ही कमीशन आधार पर भी भर्तियां करवाई जाए। ये काफी पेचीदा सा मामला हो गया है। तीन गुट अलग अलग सामने आ रहे हैं। किसी का कहना है कि जो अभी एनसीटीई की अधिसूचना सामने आई है उसी के मुताबिक यहाँ भर्तियाँ होनी चाहिए। अब ये जो संस्कृत शिक्षक परिषद है, इनका कहना है कि जो एनसीटी की अधिसूचना में बात कही गई है और स्नातक उसमें उपाधि अनिवार्य की गई है, ये उचित नहीं है, इसमें थोड़ा सा बदलाव किया जाए और टीजीटी के नियम इन पर न थोपे जाए। तो सरकार जाए तो जाए कहाँ और भर्ती नियम इन्हें चाहिए कैसे, ये तीनों वर्ग ही आपस में ये, ये चीज क्लियर नहीं कर पा रहे हैं। तो पूरी तरह से इसमें कंफ्यूजन बनी हुई है, साफ तौर पर यह भी अपना वक्तव्य नहीं रख पा रहे हैं और सरकार की ओर से भी फिलहाल इसमें किसी तरह का कोई रिएक्शन सामने नहीं आ रहा है। लोक सेवा आयोग पर अब हम अपनी बात कहना चाहेंगे क्योंकि दो भर्तियों का रिजल्ट घोषित किया गया है। इसमें देखिए जो पहली भर्ती है वो अस्सिटेंट इंजीनियर सिविल की है, इसका परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया गया है। जल शक्ति विभाग में क्लास वन के पदों के लिए ये टेस्ट लिया गया था। हालाँकि कुल ये 11 पदों के लिए भर्ती हुई थी और 10 के करीब इसमें अभ्यर्थी उत्तीर्ण बताए जा रहे हैं। इससे पहले 42 अभ्यर्थियों ने इसे पास किया था, लेकिन जो छंटनी हुई है 10 ही अभ्यर्थी अभी सामने आए हैं। बाकी की जानकारी लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर भी ये अभ्यर्थी जाकर चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये उपलब्ध करवा दी गई है लोक सेवा आयोग की ओर से इनकी वेबसाइट पर भी। लेकिन अस्सिटेंट इंजीनियर सिविल की परीक्षा परिणाम का परीक्षा परिणाम घोषित हो गया है इस रिजल्ट का, क्योंकि यहाँ पर इंतजार किया जा रहा था। अगली बात एचआरटीसी कंडक्टर भर्ती की करना चाहेंगे। इसका भी देखिए लिखित परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। 360 पदों पर 10 दिसंबर को लिखित परीक्षा आयोजित करवाई गई थी और वेबसाइट पर इसकी भी पूरी जानकारी दे दी गई है। 826 के करीब अभ्यर्थी हैं जिन्होंने लिखित परीक्षा पास कर ली है। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जल्दी ही होगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तिथि क्या रखी जाएगी इस पर जल्दी डिसीजन हो जाएगा, लेकिन उससे पहले वेबसाइट पर जरूर जाइएगा और चेक कीजिएगा इस भर्ती का जो रिजल्ट निकलकर सामने आया है। लिखित परीक्षा जैसा कि हमने कहा 10 दिसंबर को हुई थी 360 के करीब पदों पर।